नमस्कार, jharkhand samachar में आप सबों का स्वागत है। आइए जानते हैं आज की ताज़ा खबरों को। इससे पहले आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि खबरों का अपडेट आपको मिलता रहे। आइए बढ़ते हैं खबरों की ओर। झारखंड में आशु लिपिकों की नियुक्ति आज से ऑनलाइन भरे फॉर्म, दो चरणों में होगी परीक्षा। झारखंड सरकार के विभिन्न विभागों में चार सौ बावन आशु लिपिकों यानी कि स्टेनोग्राफर की नियुक्ति हेतु आयोजित की जाने वाली झारखंड सचिवालय आशु लिपिक प्रतियोगिता परीक्षा 2022 के लिए मंगलवार से ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे। ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि 27 जुलाई की मध्य रात्रि तक निर्धारित है। 30 जुलाई तक परीक्षा शुल्क का भुगतान होगा। 2 अगस्त तक फोटो एवं हस्ताक्षर अपलोड किए जा सकेंगे। अभ्यर्थी 3 से 5 अगस्त तक किए गए ऑनलाइन आवेदन में संशोधन कर सकेंगे। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग द्वारा आयोजित होने वाली इस परीक्षा में शामिल होने के लिए अनारक्षित श्रेणी के अभ्यर्थियों को झारखंड के स्कूलों से मैट्रिक एवं इंटरमीडिएट उत्तीर्ण होना अनिवार्य होगा। आरक्षित श्रेणी के अभ्यर्थियों को इससे छूट मिलेगी। नियुक्ति परीक्षा दो चरणों में ली जाएगी। पहले चरण में कौशल जांच तथा दूसरे चरण में लिखित परीक्षा ली जाएगी। कौशल जांच परीक्षा में मात्र उत्तीर्ण होना आवश्यक होगा तथा, तथा इसमें सफल घोषित अभ्यर्थी ही लिखित परीक्षा में शामिल हो सकेंगे। लिखित परीक्षा दो पत्रों की होगी। इसमें वस्तुनिष्ठ एवं बहुविकल्पीय प्रश्न होंगे। प्रत्येक सही उत्तर के लिए 3 अंक दिए जाएंगे, जबकि प्रत्येक गलत उत्तर के लिए 1 अंक काटे जाएंगे। कुल पदों में 181 पद अनारक्षित हैं, जबकि अनुसूचित जनजाति के लिए 118, अनुसूचित जाति के लिए 45, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए 36, पिछड़ा वर्ग के लिए 27 तथा आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए 45 पद आरक्षित हैं। झारखंड में टीचर्स की बम्पर वैकेंसी, छियासी हजार पदों पर फास्ट ट्रैक से होगी शिक्षक भर्ती। झारखंड में आने वाले दिनों में टीचर के पदों पर बम्पर भर्ती होने वाली है। ऐसे में सरकारी नौकरी करने के लिए तैयारी कर रहे उम्मीदवारों के लिए ये एक सुनहरा मौका है। एक निजी कार्यक्रम में राज्य के शिक्षा मंत्री ने इसकी जानकारी दी है। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने कहा कि झारखंड में फास्ट ट्रैक के माध्यम से छियासी हजार टीचर्स की नियुक्ति की जाएगी। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि राज्य के स्टूडेंट को शिक्षा देने के लिए टीचर्स की जरूरत है और राज्य सरकार टीचर्स भर्ती के लिए एक्टिव नजर आ रही है। शिक्षा मंत्री महतो ने कहा कि छब्बीस हजार पदों पर टीचर्स की भर्तियां तत्काल प्रभाव से की जाएगी। इसके अलावा साठ हजार पदों के सृजन प्रक्रिया के पूरे होते ही बहाली शुरू हो जाएगी। उन्होंने कहा कि वह लगातार काम करने में जुटे हुए हैं। उन्होंने कहा कि वह एक मालिक के रूप में काम नहीं कर रहे हैं, बल्कि एक आदेशपाल के रूप में काम करने में जुटे हुए हैं। बारहवीं कॉमर्स और आर्ट्स के रिजल्ट आज हो सकता है जारी। झारखंड बोर्ड के बारहवीं आर्ट्स और कॉमर्स के नतीजे आज जारी हो सकता है। हाल ही में बोर्ड ने कक्षा दसवीं और बारहवीं साइंस साइट का रिजल्ट जारी किया था। बोर्ड के एक करीबी सूत्र ने बताया कि झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने कॉपियों का मूल्यांकन पूरा कर लिया है तथा छात्रों के अंकों को साइट पर अपलोड करने की प्रक्रिया जारी है। आप जो है अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। इसके लिए झारखंड बोर्ड की आधिकारिक website jac dot Jharkhand dot Gov dot in या जैक रिजल्ट डॉट कॉम पर जाएं। होम पेज पर जाकर कॉमर्स या आर्ट्स रिजल्ट वाले लिंक पर क्लिक करें। लॉगिन पेज खुल जाएगा। यहाँ अपना रोल नंबर और जन्म तिथि दर्ज करें। आपको स्क्रीन पर अपना रिजल्ट दिखाई देगा। झारखंड में आठवीं बोर्ड की परीक्षा आज से शुरू, करीब साढ़े पांच लाख परीक्षार्थी होंगे शामिल। झारखंड एकेडमिक काउंसिल यानी कि जैक की आठवीं बोर्ड की परीक्षा मंगलवार 28 जून 2022 यानी आज से शुरू हो रही है। यह परीक्षा आगामी 11 जुलाई 2022 तक चलेगी। जैक ने परीक्षा की तैयारी पूरी कर ली है। इस परीक्षा में राज्य के 15,000 स्कूलों में करीब साढ़े पांच लाख परीक्षार्थी शामिल होंगे। परीक्षा सामग्री सभी जिलों को भेज दिया गया है। आप सबको बता दूं कि इस परीक्षा को लेकर राज्य भर में बत्तीस सौ केंद्र बनाए गए हैं। 28 जून से शुरू हो रही परीक्षा आगामी 11 जुलाई 2022 तक चलेगी। यह परीक्षा दो चरणों में होगी। प्रथम चरण की परीक्षा ओ एम आर सीट पर हुई थी। अब दूसरे चरण की परीक्षा उत्तर पुस्तिका पर ली जा रही है। प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए विद्यार्थियों को 15 मिनट का अतिरिक्त समय भी दिया जाएगा। आप सबको बता दूं कि दोनों चरणों के अंकों के आधार पर फाइनल रिजल्ट जारी किया जाएगा। 20 अंकों का अतिरिक्त मूल्यांकन स्कूल स्तर पर होगा। स्कूल जो है 20 से 26 जुलाई तक आंतरिक मूल्यांकन का अंक अपलोड कर सकेंगे। आठवीं बोर्ड परीक्षा में असफल विद्यार्थियों के लिए विशेष परीक्षा का प्रावधान भी है। अग्निपथ के खिलाफ झारखंड कांग्रेस का सत्याग्रह, देश के युवाओं को आग में झोंकने का आरोप। केंद्र सरकार की अग्निपथ योजना के खिलाफ झारखंड में कांग्रेस की ओर से सत्याग्रह कार्यक्रम का आयोजन किया गया। लातेहार के मनिका से विधायक रामचंद्र सिंह ने मनिका प्रखंड कार्यालय के समीप अग्निपथ योजना के विरोध में आयोजित कार्यक्रम में कहा कि सरकार देश की युवाओं को आग में झोंक रही है। केंद्र सरकार अग्निपथ योजना लाकर देश के नौजवानों के भविष्य के साथ खिलवाड़ कर रही है। उन्होंने राष्ट्रपति से इस दिशा में पहल करते हुए अग्निपथ योजना को बंद कराने का आग्रह किया। धरना के बाद राष्ट्रपति को संबोधन एक मांग पत्र भी सौंपा। मनिका विधानसभा क्षेत्र में आयोजित विरोध कार्यक्रम में विधायक रामचंद्र सिंह ने कहा कि केंद्र सरकार की गलत नीतियों का विरोध जनता सड़क पर कर रही है, लेकिन सरकार तानाशाही रवैया अपनाए हुए हैं। उन्होंने कहा कि अग्निपथ योजना से नौजवानों को आने वाले दिनों में सिर्फ नुकसान होने वाला है, लेकिन केंद्र सरकार को इसकी कोई चिंता नहीं है। उन्होंने राष्ट्रपति से इस दिशा में पहल करते हुए उनसे अग्निपथ योजना को बंद कराने का आग्रह किया। कार्यक्रम का संचालन कर रहे सुरेंद्र पासवान ने कहा कि केंद्र सरकार ने अग्निपथ योजना लाकर देश को आग में झोंकने का काम किया है। इस योजना से युवाओं का भला नहीं होने वाला है। लालू यादव की बढ़ सकती है मुश्किलें, देवघर चारा घोटाले में सजा बढ़ाने की मांग पर हुई सुनवाई। लालू यादव की मुश्किलें बढ़ सकती है। देवघर कोषागार से अवैध निकासी से जुड़े चारा घोटाले मामले में लालू यादव की सजा बढ़ाए जाने को लेकर दाखिल याचिका पर सोमवार को हाईकोर्ट में सुनवाई हुई। झारखंड हाईकोर्ट के जस्टिस आर मुखोपाध्याय की अध्यक्षता वाली खंडपीठ में मामले की सुनवाई हुई। प्रार्थी लालू यादव की ओर से अधिवक्ता देवर्षि मंडल ने पक्ष रखा। इस दौरान इस मामले में सीबीआई की ओर से समय देने की मांग की गई। अब जो है तीन सप्ताह बाद इस मामले की सुनवाई होगी।
आप सबको बता दूं कि सीबीआई ने देवघर कोषागार से अवैध निकासी से जुड़े चारा घोटाले मामले में लालू यादव सहित अन्य के खिलाफ हाईकोर्ट में याचिका दाखिल की है। याचिका दाखिल कर सीबीआई ने कहा है कि लालू यादव समेत अन्य को इस मामले में कम सजा दी गई है, इनकी सजा बढ़ाई जाए। सीबीआई की ओर से कम से कम सात साल सजा करने की मांग की गई है। पहले हेमंत फिर बसंत सोरेन की बारी, सीएम के लिए आखिरी मौका। चुनाव आयोग में मंगलवार यानी आज होगी सुनवाई। मुख्यमंत्री Hemant soren को पत्थर खनन लीज आवंटन मामले में भारत निर्वाचन आयोग मंगलवार को यानी कि आज सुनवाई करेगा। मुख्यमंत्री Hemant soren इस दौरान आयोग के समक्ष उपस्थिति होकर या अपने अधिवक्ता के माध्यम से अपना पक्ष रखेंगे। इससे पहले तीन बार Hemant soren के आग्रह पर निर्वाचन आयोग ने सुनवाई की तिथि को आगे बढ़ाई थी। राज्यसभा चुनाव में व्यस्तता और अपने अधिवक्ता की तबीयत खराब रहने का हवाला देकर मुख्यमंत्री Hemant soren ने निर्वाचन आयोग से अतिरिक्त समय की गुहार लगाई थी। आप सबको बता दूं कि 14 जून को निर्वाचन आयोग ने निर्देश दिया था कि मामले की सुनवाई 28 जून को होगी। इस तिथि को हर हाल में जवाब दाखिल करना होगा। Hemant soren को निर्वाचन आयोग के समक्ष अपना पक्ष रखने का यह अंतिम मौका होगा। आप सबको बता दूं कि भाजपा ने राज्यपाल रमेश बैस को ज्ञापन सौंपकर आरोप लगाया था। मुख्यमंत्री के पद पर रहते हुए Hemant soren ने अपने नाम के रांची के अनगढ़ा में पत्थर खनन लीज लिया। भाजपा नेताओं ने दावा किया है कि यह जनप्रतिनिधि कानून के उल्लंघन का मामला है। इसके आधार पर Hemant soren को विधानसभा की सदस्यता से अयोग्य ठहराने की मांग की गई है। आप सबको बता दूं कि राज्यपाल रमेश बैस ने इस पर भारत निर्वाचन आयोग से मंतव्य भी मांगा है। इसी कड़ी में चुनाव आयोग ने मुख्यमंत्री Hemant soren को नोटिस देकर उनका पक्ष पूछा। आयोग की ओर से तीन बार Hemant soren समय मांग चुके हैं। अब आयोग ने उन्हें आखिरी मौका दिया है। अगर Hemant soren की ओर से कोई जवाब दाखिल नहीं किया गया तो आयोग अपना फैसला सुना सकता है। इस घटना पर समूचे झारखंड की निगाहें बनी हुई है। अब देखना यह है कि इस बार Hemant soren खुद आयोग में पेश होकर जवाब देते हैं या वकील के माध्यम से हाजिरी लगाते हैं। उधर जो है मुख्यमंत्री Hemant soren के भाई विधायक बसंत सोरेन के खिलाफ भी खनन कंपनी संचालित करने की शिकायत भाजपा ने राज्यपाल रमेश बैस से की थी। इस मामले में भी राज्यपाल ने निर्वाचन आयोग का मंतव्य मांगा है। आयोग इस मामले की सुनवाई 29 जून यानी बुधवार को करेगा। रघुवर दास ने हेमंत सरकार पर साधा निशाना, कहा राज्य में विकास ठप, सिर्फ हवा हवाई हो रही है बातें। पूर्व मुख्यमंत्री श्री दास ने राज्य की वर्तमान स्थिति पर गंभीर चिंता प्रकट करते हुए कहा कि राज्य में बालू और गिट्टी की अनुपलब्धता राज्य के विकास को और पीछे ढकल रही है। इसके लिए राज्य सरकार जिम्मेदार है। वर्ष 2020 से न तो बालू घाटों की बंदोबस्ती हुई है और न ही पत्थर खदानों की नीलामी हुई है। इन दिनों बालू उठाव और क्रशर पर रोक लगाई गई है। इसके बावजूद अवैध बालू और गिट्टी का खेल जारी है। कहा कि सरकार अगर दूरदर्शी सोच रखती और समय पर बालू घाटों की बंदोबस्ती एवं पत्थर खदानों की नीलामी की गई होती तो आज बालू गिट्टी के लिए हाहाकार नहीं होता।
उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री आवास योजना, मुख्यमंत्री ग्राम सेतु योजना और अन्य सरकारी योजनाओं का निर्माण कार्य बालू गिट्टी के अभाव में दम तोड़ने वाली है। बालू और गिट्टी की कमी के कारण ग्रामीण क्षेत्रों में जहां हर दिन 14 से 1500 आवास बन रहे थे, वहीं अब यह घटकर 500 से नीचे पहुंच गया है। इसी प्रकार मुख्यमंत्री ग्राम सेतु योजना के तहत बनने वाले पुल पुलिया का निर्माण कार्य लगभग जहां काम हो रहा था, वहां अब काम करने में काफी मुश्किलें आ रही है। रियल एस्टेट का कारोबार भी राज्य में करीब ठप हो गया है। लोहरदगा में दर्दनाक सड़क हादसा, ग्यारहवीं के दो विद्यार्थियों की हुई मौत, परीक्षा देने के बाद लौट रहे थे वापस। लोहरदगा रांची मुख्य मार्ग में शहरी क्षेत्र के पतराटोली के समीप सोमवार को एक दर्दनाक सड़क हादसा हुआ। इस दुर्घटना में एक ही गांव के दो छात्रों की मौत हो गई। दोनों ही छात्र ग्यारहवीं की परीक्षा देने लोहरदगा शहरी क्षेत्र के उर्सू लाइन कन्वेंट बालिका उच्च विद्यालय आए थे। परीक्षा खत्म होने के बाद दोनों वापस मोटरसाइकिल से अपने घर कुड्डू थाना क्षेत्र के सुंदरू गांव लौट रहे थे। इसी दौरान पतराटोली के समीप एक तेज रफ्तार ट्रक ने मोटरसाइकिल को अपनी चपेट में ले लिया। इस घटना में मौके पर ही दोनों छात्रों की मौत हो गई। मृतकों की पहचान कुड्डू थाना क्षेत्र के सुंदरू गांव निवासी इम्तियाज खान के पुत्र सोहेल खान और मुमताज अंसारी के पुत्र आबिद अंसारी के रूप में हुई। सूचना मिलने के बाद मौके पर पहुंची सदर थाना पुलिस ने ट्रक को अपने कब्जे में ले लिया। ट्रक चालक मौके से फरार होने में कामयाब रहा। घटना के बाद गांव में शोक की लहर दौड़ गई है। स्वजनों का रो रो कर बुरा हाल है। पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। अब जो है आगे की कानूनी कार्रवाई की जा रही है। लोहरदगा में सामने आया हैरान करने वाला मामला, नाबालिग लड़की की मां के व्हाट्सएप पर अश्लील फोटो भेजकर ब्लैकमेलिंग, मांगे 10 लाख रुपए। लोहरदगा में हैरान करने वाला मामला सामने आया है। व्हाट्सएप पर अश्लील फोटो भेजकर ब्लैकमेलिंग की कोशिश हुई। नाबालिग लड़की को बदनाम करने का डर दिखाकर 10 लाख रुपए की मांग की गई है। पीड़िता की मां ने इस मामले में सेन्हा थाने में अपनी शिकायत दर्ज कराई है। इसमें कहा गया है कि आरोपी ने पहले व्हाट्सएप पर अश्लील फोटो भेजा, उसके बाद कहा कि 10 लाख रुपए दो, नहीं तो फोटो को वायरल कर बेटी को बदनाम कर देंगे। यह सुनकर नाबालिग पीड़िता छात्रा की मां घबरा गई। उसने फोटो भेजने वाले व्यक्ति को फोन किया, उससे मिन्नतें की, कहा कि मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है, मेरी बेटी को क्यों बदनाम कर रहे हो। इसके बाद भी व्हाट्सएप पर फोटो भेजने वाले ने धमकी देना बंद नहीं किया, अश्लील फोटो को वायरल करने की धमकी देता ही रहा। इसके बाद जो है पीड़िता की मां के बयान पर सेन्हा थाना में प्राथमिकी दर्ज हो चुका है। पुलिस अब पूरे मामले की जांच के साथ अनुसंधान शुरू कर दिया है। बताया जाता है कि सेन्हा थाना क्षेत्र के रहने वाले एक महिला के व्हाट्सएप पर एक दूसरे मोबाइल नंबर से एक फोटो भेजा जाता है। इस अश्लील फोटो में चेहरा तो महिला की बेटी का है, लेकिन शरीर का शेष भाग किसी दूसरे का दिखाई देता है, यानी कि एडिट किया हुआ फोटो है। इसके बाद फोटो भेजने वाले ने फोन कर कहा कि 10 लाख रुपए दो, नहीं तो इस फोटो को वायरल कर देंगे। अब जो है पुलिस उस मोबाइल नंबर वाले व्यक्ति की तलाश कर रही है। पुलिस मामले की जांच और आगे की कार्रवाई में जुट गई है।
हजारीबाग पुलिस को मिली बड़ी सफलता, छह सौ छप्पन ग्राम ब्राउन शुगर के साथ दो तस्कर गिरफ्तार, कार और चार मोबाइल भी जब्त। नशे के कारोबार पर लगाम लगाने की दिशा में हजारीबाग पुलिस को बड़ी सफलता मिली। जिले के पेलवाल थाने की पुलिस कटकम साड़ी हजारीबाग मुख्य सड़क पर रहमत नगर जाने वाली सड़क के पास वाहन चेकिंग अभियान चला रही थी। इसी दौरान नशे के सामान की तस्करी करने के आरोप में दो युवकों को गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तार युवकों के पास छह सौ छप्पन ग्राम ब्राउन शुगर बरामद किया है। पुलिस ने एक कार के साथ चार मोबाइल भी जब्त किया है। जानकारी देते हुए डीएसपी राजीव कुमार, डीएसपी आरिफ इकराम ने संयुक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि सूचना मिली थी कि नशे के कारोबारी में संलिप्त दो लोग चार पहिया वाहन से हजारीबाग की ओर आ रहे हैं। जानकारी के सत्यापन के बाद वाहन चेकिंग लगाया गया। इसी दौरान एक कार चेकिंग पॉइंट पर पहुंची। पुलिस बल को देखकर कार में सवार लोग उतरकर भागने लगे। पुलिस बल के सहयोग से इन्हें खदेड़ कर पकड़ा गया। पकड़े गए युवकों ने पूछताछ के क्रम में अपना नाम रविकांत कुमार उर्फ शक्ति एवं राहुल कुमार बताया। गिरफ्तार रविकांत कुमार के पास से एक मोबाइल एवं दो पुड़िया ब्राउन शुगर तथा राहुल कुमार के पास से दो मोबाइल बरामद हुआ है। पुलिस ने कार के अंदर से काले पॉलीथीन में रखा 548 ग्राम ब्राउन शुगर और पारदर्शी सफेद रंग के प्लास्टिक में रखे 105 ग्राम ब्राउन शुगर यानी कि कुल छह सौ पचपन दशमलव छह सात जीरो ग्राम ब्राउन शुगर बरामद किया है।
दोस्तों, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि खबरों का अपडेट आपको मिलता रहे। इसके साथ ही आज की खबरों में बस इतना ही। हमें दीजिए इजाजत। नमस्कार।